तो गाइज आज हम इस वीडियो में एक लेसन रीड करेंगे। तो इस चैनल पर हम लोग इम्प्रूव करते हैं अपनी इंग्लिश को through newspapers, stories and lesson reading. तो आज की वीडियो में हम एक कंप्लीट लेसन रीड करेंगे। लेसन का नाम है अ लेटर, एक पत्र, टू किसको? गॉड, भगवान को। तो ये हमारा क्लास टेंथ का इंग्लिश की बुक का लेसन नंबर वन है। तो पूरा पढ़ेंगे, वोकैबुलरी एंड ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपको मैं बताता चलूँगा। बाकी आप इसको पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। और एक चीज़ और बता दूं कि पूरी इंग्लिश सीखने के बाद बेसिक टू एडवांस लेवल तक, तो उसी के बाद हमने ये सीरीज़ स्टार्ट करी है जिसमें हम न्यूज़पेपर, स्टोरीज़ और लेसन्स, हिस्ट्री एटसेट्रा ये सब पढ़ते हैं ताकि हम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन देख सके जो भी हमने इंग्लिश के कोर्स में सीखा है। तो अगर आप भी सीखना चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप इंग्लिश तो आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक होगा, सारे के सारे ए टू जेड इंग्लिश के रूल्स वहाँ पर कवर होंगे। बाकी डिटेल आपके सामने है। ऐप का नाम है become english champion, आप चाहें तो कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी तो पूरा देखिएगा। यहाँ पे लिखा है a letter, एक पत्र, टू गॉड, भगवान को। राइटर का नाम है जी एल फ्यूंटिस। तो ये हो गया राइटर का नाम। यहाँ लिखा है बिफोर you read, मतलब इससे पहले कि आप पढ़ें। दे से, वे कहते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। क्या बोलते हैं? फेथ कैन मूव माउंटेन्स, जो फेथ है यानी कि विश्वास है वो पर्वतों को भी हिला सकता है। तो यहाँ पे वर्ड याद आप सबसे पहले करेंगे, मूव माउंटेन्स मतलब पर्वत हिला देना। सिंपल भाषा में इसको कहेंगे इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर दिखाना। तो ये किसके थ्रू पॉसिबल है? फेथ के जरिए। फेथ मतलब विश्वास। तो वे कहते हैं कि विश्वास इम्पॉसिबल को पॉसिबल कर सकता है। तो कैन मोडाल वर्ब। बट लेकिन what should we put our faith in, तो पुट इन का मतलब होता है किसी चीज़ में कुछ डालना, और यहाँ पे बीच में लिखा है आर फेथ मतलब हमारा विश्वास। तो हमें अपना विश्वास किस चीज़ पर डालना चाहिए, किस में डालना चाहिए या फिर किस पर करना चाहिए। तो शुड का यूज, we subject है। दिस इज द क्वेश्चन, यही वो सवाल है। द लगा हुआ है, इसका मतलब यही वो सवाल है। कौन सा सवाल? दिस स्टोरी पोजेज, जो ये स्टोरी उठाती है। पोज का मतलब क्या होता है? दिखावा करना, शो करना, दिखाना या उठाना। और डेलिकेटली, डेलिकेटली का मतलब होता है, अ, नाजुकता से, सूक्ष्मता से।
ठीक है, कोई भी जो प्रोडक्ट्स होते हैं जो टूटने वाले होते हैं, बड़े डेलिकेट प्रोडक्ट होते हैं, नाजुक से होते हैं, तो वही कह रहे हैं बड़ी डेलिकेटली, बड़ी ही नाजुकता से ये स्टोरी इस सवाल का क्या करती है, पोज करती है, उठाती है इस सवाल को। कौन सा सवाल? फेथ कैन मूव माउंटेन, कि विश्वास पर्वत हिला सकता है। तो दूसरा वर्ड आप याद करेंगे डेलिकेटली, इसका मतलब हो गया नाजुकता से, बड़े ही सूक्ष्मता से। आगे लिखा है Lencho is a farmer, Lencho एक किसान है। ये वर्ड आप याद करेंगे लेंचो, तो लेंचो की स्टोरी है, ये वर्ड आपको बार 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 मिलेगा। तो लेंचो एक फार्मर है, हु जो राइट्स a letter, एक पत्र लिखता है टू गॉड, भगवान को, व्हेन जब, हिज क्रॉप्स आर रुइंड, जब उसकी फसल बर्बाद हो जाती है। आस्किंग फॉर, तो ये पत्र तो लिखता है, आस्किंग फॉर मतलब मांगते हुए, क्या मांगते हुए, अ हंड्रेड पैसोज। जैसे इंडिया में रुपीस चलते हैं, कहीं डॉलर चलता है, कहीं पाउंड चलता है, उसी जब की स्टोरी है तो उस टाइम पैसोज चलता है, तो एक करेंसी है। तो लेंचो एक किसान है, हु जो लिखता है पत्र भगवान को, व्हेन जब, क्रॉप्स क्या है, क्रॉप मतलब फसल, रुइंड मतलब बर्बाद हो जाना, तो जब बर्बाद हो जाती है। आस्किंग फॉर मांगते हुए, आस्क फॉर मतलब होता है मांगना, I N G लगा इसका मतलब मांगते हुए, हंड्रेड पैसोज। तो हु यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन है, विच यहाँ पर कनेक्टर है। डज लेंचोज लेटर, क्या लेंचो का पत्र रीच पहुंचता है गॉड भगवान के पास, present indefinite tense, reach verb की first form, letter subject. Does God क्या भगवान सेंड हिम द मनी, क्या भगवान उसको पैसे भेजता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट। थिंक सोचो, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट हो रहा है, तो ये प्रेजेंट सॉरी इंपेरेटिव सेंटेंस हुआ। तो सोचो, व्हाट योर आंसर्स, कि आपके जवाब क्या होंगे, your answers to these questions would be, कह रहे हैं कि सोचो आपके जवाब क्या होंगे इन आंसर्स के। तो यहाँ पे कल्पना करने के लिए कहा जा रहा है, इसलिए विल का हो गया वुड। नेक्स्ट है एंड गेस, और गेस करें मतलब अंदाजा लगाएं, हाउ कैसे, दिस स्टोरी कंटिन्यूज, कि ये कहानी कैसे आगे बढ़ती है। Before you begin to read it, इससे पहले कि आप इसे पढ़ना शुरू करें। तो गेस करो कि ये स्टोरी आगे कैसे बढ़ती है, तो ये आप गेस करें। तो उम्मीद है समझ में आया ये सारा का सारा। अब आ जाइए इसके बाद नीचे, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्टिविटी, स्टोरी अभी नीचे स्टार्ट होगी, तो इसको भी हल्का सा देख लेते हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। One of the cheapest ways, ways मतलब तरीके या रास्ते, चीपेस्ट मतलब सबसे सस्ते, तो one of the cheapest ways सबसे सस्ते रास्तों में से एक जो है, कौन सा रास्ता, टू सेंड मनी, पैसा भेजने का, टू समवन किसी को, इज़ वो है through the post office, post office के ज़रिए। तो ये वन ऑफ द से लेकर समवन तक सारा सब्जेक्ट है, इज़ लगा हुआ है, थ्रू यहाँ पर प्रेपोजिशन है, तो ये हमारा सिंपल टेंस हुआ। तो सबसे आसान तरीका कौन सा हुआ? पोस्ट ऑफिस पैसे भेजने का। Have you ever sent और रिसीव्ड, क्या आपने कभी सेंड करे हैं मतलब भेजे हैं या रिसीव करे हैं, प्राप्त किए हैं मनी पैसा, इन दिस वे इस तरह से। Here is what you have to do, तो यहाँ पर है, हेयर इज मतलब यह है या फिर यहाँ पर है, व्हाट जो, यू हैव टू डू आपको करना है। यहाँ पे है हैव टू का लेसन हमारा, ना है नहीं है नहीं है, यू हैव टू डू आपको करना है। As you read the instructions, जैसा कि आपने ये इंस्ट्रक्शंस पढ़ी, इंस्ट्रक्शंस मतलब निर्देश कि आपको ये करना है ये करना है। एज का मतलब यहाँ पे है जैसे कि, एज के आठ यूजेस हैं वो कोर्स के अंदर कवर किए हुए हैं वीडियो नंबर 200 में। तो as you read the instructions, जैसा कि आपने ये इंस्ट्रक्शंस रेड करी, डिस्कस, अब डिस्कस करें, चर्चा करें विद योर टीचर, अपने टीचर के साथ, इन क्लास, क्लास में, the meanings of these words, इन शब्दों के मतलब कौन कौन से। काउंटर, काउंटर आप जानते हैं जहाँ पे कोई भी ऐसे टेबल सा लगा होता है, वहाँ पे मैनेजर या पोस्ट मास्टर जो भी बैठते हैं उसको ये काउंटर हो जाता है। और काउंटर क्लर्क, इस काउंटर में बैठने वाला क्लर्क। अप्रोप्रिएट मतलब उचित, मतलब जो जायज है। एक्नॉलेजमेंट मतलब स्वीकृति, जब हम कोई भी प्रोजेक्ट लिखते हैं तो वहाँ पे स्टार्टिंग में एक पेज डालते हैं एक्नॉलेजमेंट, मतलब हम स्वीकार करते हैं कि इस प्रोजेक्ट को लिखने में हमने किस किस की मदद ली, कहाँ कहाँ से रेफरेंस लिया, तो उस चीज़ को हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, एक्नॉलेजमेंट स्वीकृति। काउंटर फॉइल मतलब रसीद, रिकॉर्ड आप जानते हैं जो बही खाता होता है, तो ये वर्ड है कुछ। तो consult a dictionary if necessary, consult करो मतलब हेल्प लो डिक्शनरी की अगर ज़रूरत हो तो, if necessary. Are there words, क्या वर्ड्स होते हैं, देयर का चैप्टर, आर देयर वर्ड्स क्या शब्द होते हैं, कैसे शब्द, कोरस्पॉन्डिंग टू मतलब के अनुरूप, मतलब के जैसे, किसके जैसे, these English words, in English words के जैसे, जो ये इंग्लिश में हमने ऊपर पढ़े अप्रोप्रिएट एक्नॉलेजमेंट। तो क्या ऐसे वर्ड्स होते हैं इंग्लिश में, मतलब इन योर लैंग्वेज, आपकी भाषा में। तो क्लियर हो गया ये सारा, ठीक है। अब ये जो नीचे लिखा है ये आप खुद पढ़ लीजिएगा, हम स्टोरी पे आते हैं वापस। ये मनी ऑर्डर है, तो पहले इसके थ्रू पैसे भेजे जाते थे, तो हम मेन स्टोरी की तरफ आते हैं। यहाँ पे स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होगी। द हाउस, जो मकान है, कौन सा हाउस, द ओनली वन, केवल एक ही, इन द एंटायर वैली, पूरी की पूरी वैली में, वैली मतलब घाटी, एंटायर मतलब पूरी की पूरी। तो मकान जो कि केवल एक ही है पूरी की पूरी घाटी में, सेट मतलब स्थित है, लोकेटेड है, सिचुएटेड है, जो कहाँ पे बना हुआ है, ऑन द क्रेस्ट। क्रेस्ट क्या होता है, टॉप। मान लो ये पहाड़ी है, ये छोटी पहाड़ी है, उससे छोटी पहाड़ी, ऐसे पहाड़ियाँ हैं, तो इस पहाड़ी का टॉप हुआ ये क्रेस्ट, इसका क्रेस्ट ये, इसका क्रेस्ट, मतलब ये इसको बोलते हैं टॉप।
क्रेस्ट, तो क्रेस्ट पर थी, कौन सा crest? Of a low hill. Low hill मतलब छोटी चोटी, जो छोटी पहाड़ी है उसके टॉप पर ये हाउस था, ठीक है। तो सेट, तो सेट का मतलब है सिट बैठना, सेट सेकंड फॉर्म लगी हुई है, पास्ट में स्टोरी है, तो इसका सीधा सा मतलब है घर बैठा हुआ है, घर सिचुएटेड है, लोकेटेड है और टॉप पर एक छोटी या नीची पहाड़ी पर। फ्रॉम दिस हाइट, इस हाइट से वन कुड सी, एक व्यक्ति देख सकता था। तो स्टोरी पास्ट की है इसलिए कुड का मतलब यहाँ पर है आ, सकता था, पास्ट एबिलिटी। देख सकता था द रिवर, नदी को, द फील्ड, फील्ड मतलब खेत, कौन से खेत? ऑफ राइप कॉर्न, पके हुए मकई के खेत, जिनको आप कुकड़ी छल्ली आ, बोलते हैं, मकई मक्की बोल देते हैं, और राइप मतलब पका हुआ, तो पकी हुई मक्की के खेत थे, देखे जा सकते थे। और कौन से पके हुए corn? Dotted with the flowers, मतलब जिन पर फूल निकले हुए थे, फूलों से भरे हुए। डॉटेड मतलब है भरे हुए, विद द फ्लावर्स मतलब फूलों से। जब जो ये आपने देखा होगा छल्ली वगैरह होती है, ऐसे यहाँ पे ये छल्ली सी होती है, यहाँ फूल से निकलने लग जाते हैं, ठीक है, वाइट कलर के होते हैं कुछ। तो अगर ये फूल निकलने लग जाए तो इसका मतलब होता है कि वो फसल बहुत अच्छी होगी, तो इसलिए लिखा है डॉटेड विद द फ्लावर्स, उन पके हुए मक्कों मक्कों पे क्या था, फूल निकल रहे थे। दैट जो, ये दैट रिलेटिव प्रोनाउन फ्लावर्स के लिए यूज किया गया है, जो ऑलवेज प्रॉमिस्ड, जो हमेशा से प्रॉमिस करते थे। तो स्टोरी पास्ट की है इसलिए प्रॉमिस्ड लिख दिया, नहीं तो हम ये कहेंगे कि आ, ये जो फूल है जो निकलते हैं ये सबूत होता है किसका, अ गुड हार्वेस्ट, अच्छी फसल का। पास्ट में था इसीलिए हमने ईडी लगा दिया, ठीक है, जो हमेशा प्रॉमिस करते थे अच्छी फसल का। क्लियर हो गया। वर्ड याद करेंगे, एंटायर पूरा का पूरा, वैली मतलब घाटी, क्रेस्ट मतलब टॉप ऑफ अ हिल, किसी भी चोटी का हिल, और लो हिल मतलब नीची चोटी, और इसके अलावा राइप मतलब पका हुआ, कॉर्न मतलब मकई, भुट्टा बोल देते हैं कई लोग, कुकड़ी बोल देते हैं। डॉटेड विद द फ्लावर्स मतलब फूलों से भरा हुआ, दैट रिलेटिव प्रोनाउन, प्रॉमिस मतलब वादा करना, हार्वेस्ट मतलब फसल या उपज। नेक्स्ट क्या है, द ओनली थिंग, कह रहे हैं केवल एक चीज, वॉज अ डाउनपोर, वो थी डाउनपोर। डाउनपोर मतलब होता है मूसलाधार वर्षा, बहुत जोरों से वर्षा। तो अकेली चीज थी, कौन सी चीज? द अर्थ नीडेड, धरती को जिसकी जरूरत थी, अर्थ नीडेड मतलब धरती को जिसकी जरूरत थी, वॉज वो थी डाउनपोर, भारी वर्षा या मूसलाधार वर्षा, और या एटलीस्ट कम से कम अ शावर मतलब बूंदाबांदी या बौछारें बारिश की। तो वो एक चीज़ थी जो चाहिए थी धरती को।
Throughout the morning, throughout मतलब होता है पूरी की पूरी, थ्रू आउट द नाइट पूरी रात, थ्रू आउट द डे दिन भर, थ्रू आउट द मॉर्निंग पूरी मॉर्निंग, या फिर ऑल द मॉर्निंग पूरी मॉर्निंग। तो पूरी मॉर्निंग लेंचो, जो लेंचो है, हु न्यू, हु यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन है लेंचो के लिए, तो जो जानता था, हिज फील्ड्स अपने खेतों को, इंटीमेटली घनिष्ठता से, जैसे he is my intimate friend, वो मेरा घनिष्ठ मित्र है, मतलब बहुत अच्छा दोस्त, ऐसे ही इंटीमेटली मतलब बहुत अच्छे से, घनिष्ठता से वो अपने फील्ड्स को जानता था लेंचो। तो लेंचो फिर रिलेटिव प्रोनाउन लगा दिया, तो Lencho had done nothing else, तो उसने कुछ नहीं किया था, बट लेकिन सी द स्काई, केवल आकाश को ही देखा था, टूवर्ड्स जो आ, मतलब किस तरफ देखा था, आकाश कौन सा, टूवर्ड्स द नॉर्थ ईस्ट, जो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में था। जैसे चार डायरेक्शंस होती हैं, ईस्ट जहाँ सूर्य निकलता है, वेस्ट जहाँ सूर्य छिपता है, नॉर्थ और जम्मू वाली साइड, साउथ अपना कन्याकुमारी वाली साइड, केरला साइड, तो ईस्ट और नॉर्थ, तो इस दिशा में वो देख रहा था, ठीक है। इसके अलावा उसने कुछ नहीं किया था। हेड लगा हुआ है, फिर डन लगा हुआ है वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये लेंचो है सब्जेक्ट, तो पास्ट परफेक्ट टेंस क्लियर हो गया। वर्ड याद करें, इंटीमेटली घनिष्ठता से, और थ्रू आउट मतलब पूरा का पूरा, थ्रू आउट द मॉर्निंग पूरी सुबह, और डाउनपोर मूसलाधार वर्षा, क्लियर। इसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमाज लगे हैं, तो यहाँ पे लिखा है नाउ अब, वी आर रियली, रियली मतलब वास्तव में या सच में, तो अब हमें सच में going to get some water, अब हमें कुछ पानी मिलने वाला है, वुमेन औरत। तो गोइंग टू कब लगाते हैं, जब हमें फ्यूचर प्लान बता, बताना होता है। अबाउट टू की जगह लगा दो गोइंग टू, अबाउट टू मतलब तुरंत होने वाला है, गोइंग टू मतलब इन फ्यूचर कभी भी हो सकता है। तो अब हमें आ, कुछ पानी सच में मिलने वाला है, वुमेन को बोल रहा है, यानी कि अपनी वाइफ को बोल रहा है। द वुमेन औरत जो है, रिप्लाइड, औरत ने रिप्लाई दिया, जवाब दिया। कौन सी औरत, हु जो रिलेटिव प्रोनाउन है, who was preparing supper, supper क्या होता है, रात का खाना, तो जो रात का खाना बना रही थी, तो उसने रिप्लाई करा यस गॉड विलिंग। तो डबल इन्वर्टेड कॉमाज में है, तो उनके एग्जैक्ट वर्ड क्या थे लेडी के, कि हाँ भगवान ने चाहा तो। तो यहाँ पर हु वॉज प्रिपेयरिंग कौन सा टेंस हुआ, past perfect, past continuous tense, और going to plus first form ये बताता है फ्यूचर प्लान को, और वुमेन रिप्लाइड ये सेकंड फॉर्म लगी है पास्ट इंडेफिनिट।
तो अगर आपको सारे रूल्स आते होंगे तो आप आराम से समझ लेंगे कि ये क्या क्या कौन कौन से रूल किस तरह से यूज़ हो रखे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो एग्जाम्स में लिख नहीं पाते हैं, उनको लेसन्स आता है, क्वेश्चन आंसर याद कर लेते हैं, फिर भूल जाते हैं पेपर में। क्यों? क्योंकि उनको इंग्लिश बनानी नहीं आती। अगर आप इंग्लिश को सीख लेंगे ना एक बार तो आपको याद भी नहीं करना पड़ेगा कुछ भी, बस आपको हिंदी में स्टोरी पता होनी चाहिए, रूल्स लगाने आने चाहिए, फिर अपनी हिंदी के हिसाब से आप अपने आंसर्स लिख सकते हैं और अच्छा स्कोर एग्जाम में ले सकते हैं। So it is all about knowing the rules. तो रूल सीखने पे ज़्यादा फोकस रखें, इंग्लिश को सीख लें तो आपको इंग्लिश बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगी। फिर साइंस भी, हिस्ट्री भी, सारे सब्जेक्ट आसान हो जाएंगे सिर्फ इंग्लिश आने से। तो आप ज़रूर सीखिएगा, कोर्स का डिटेल आपको मैं लास्ट में दे दूंगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, अब हमें सच में पानी मिलने वाला है, अपनी उस लेडी को बोल रहा है। तो उस औरत ने क्या किया, जो सपर बना रही थी रात का खाना, तो उसने रिप्लाई किया, हाँ भगवान ने चाहा तो, yes God willing. The older boys मतलब बड़े वाले जो लड़के हैं, वर वर्किंग, वो काम कर रहे थे, इन द फील्ड खेतों में, पास्ट कंटिन्यूस टेंस। वाइल जबकि, द स्मॉलर वंस और जो छोटे वाले थे, वर प्लेइंग वो खेल रहे थे, नियर द हाउस घर के बगल में। अनटिल, अनटिल मतलब होता है जब तक नहीं, अनटिल ही कम्स जब तक वह नहीं आता, अनटिल it rains जब तक बारिश नहीं होती, अनटिल I know जब तक मुझे पता ना हो, ठीक है, ऐसी until the women called to them all जब तक कि उस औरत ने उन उन सबको नहीं बुला लिया और क्या कह के कम फॉर डिनर, डिनर के लिए आ जाओ। तो जब तक उन्होंने ये कहकर नहीं बुला लिया, तो बड़े वाले तो खेत में काम कर रहे थे, वाइल जबकि छोटे वाले, वंस का मतलब है यहाँ पे बॉयज़, ठीक है, वो खेल रहे थे घर के बगल में। क्लियर हुआ? तो यहाँ पे वाइल कनेक्टर है, अनटिल भी कनेक्टर है, तो सब कुछ हमने सीखा हुआ है। तो आगे बढ़ते हैं। It was यह था, ड्यूरिंग द मील भोजन के दौरान, ड्यूरिंग इस दौरान, तो यह था भोजन के दौरान। अब क्या था, दैट की जस्ट एज जैसा कि लेंचो हैड प्रिडिक्टेड, लेंचो ने प्रिडिक्ट किया था। जस्ट एज का मतलब होता है जैसे कि, और लेंचो हैड प्रिडिक्टेड, प्रिडिक्ट मतलब होता है भविष्यवाणी करना, गैस करना। तो जैसा कि लेंचो ने भविष्यवाणी की थी, तो ये भोजन के दौरान था। क्या हुआ था और क्या भविष्यवाणी की थी, बारिश की। तो उसी टाइम क्या हुआ, बिग ड्रॉप्स जो बड़ी बड़ी बूंदें थी ऑफ रेन बारिश की, बिगेन टू फॉल वो गिरने लगी। Big drops of rain subject, began verb की सेकंड फॉर्म, बिगिन मतलब शुरू करना, बिगेन मतलब सेकंड फॉर्म, तो बिगेन टू फॉल गिरने लगी। तो यह भोजन के समय था कि बड़ी बड़ी बूंदें गिरने, नीचे गिरने लगी, जैसा कि लेंचो ने प्रिडिक्ट किया था, भविष्यवाणी की थी। वर्ड याद कर सकते हैं, प्रिडिक्ट भविष्यवाणी करना, बिगिन टू फॉल नीचे गिरना शुरू होना।
आगे क्या लिखा है, in the north east, north east में क्या हुआ था, huge mountains of clouds, cloud मतलब बादल, बादलों के बड़े बड़े माउंटेन, तो बड़े बड़े जो माउंटेन बन रहे थे किनके, बादलों के, मतलब शेप बन रही थी वैसी, तो बादलों के बड़े बड़े पहाड़ कुड बी सीन, देखे जा सकते थे। ये कुड का पैसिव वॉइस है, कुड बी, तो देखे जा सकते थे। अप्रोचिंग, आते हुए, अप्रोच मतलब आना, जैसे एग्जाम्स आर अप्रोचिंग, एग्जाम्स आ रहे हैं। नेक्स्ट है द एयर वॉज फ्रेश, हवा फ्रेश थी मतलब एकदम ताज़ा थी, एंड स्वीट और मधुर थी। तो एयर सब्जेक्ट है, फ्रेश एडजेक्टिव है, स्वीट भी एडजेक्टिव है। जैसे ही इज हैप्पी वैसे ही the air was fresh. The man, आदमी जो है, वेंट आउट, वो बाहर गया, फॉर नो अदर रीज़न, किसी और रीज़न के लिए नहीं, देन, तो कौन सा रीज़न था, तो कह रहे, अ, किसी और रीज़न के लिए वो बाहर नहीं गया, तो किसके लिए गया, टू हैव द प्लेजर, आनंद लेने के लिए। जैसे हैव, अ, हैव टी होता है चाय पीना, हैव अ बाथ नहाना, हैव ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट करना, ऐसे होता है हैव द प्लेजर आनंद लेना। अब किसका आनंद लेने के लिए वो बाहर गया, ऑफ फीलिंग रेन, रेन को फील करने का आनंद, किस पर, ऑन his body, तो अपनी बॉडी पर बारिश का जो फील है उसका आनंद लेने के लिए वो बाहर गया, तो इस रीज़न के लिए गया, किसी और के लिए नहीं। तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस। एंड और व्हेन, जब, ही रिटर्न्ड, और जब वो वापस आया, ही एक्सक्लेम्ड, तो उसने कहा। एक्सक्लेम क्या होता है, कहना। एक्सक्लेम हम कब यूज़ करते हैं, सैड की जगह पर, तो से का हो जाता है सैड, लेकिन जब हम इमोशंस ऐड कर देते हैं उसके अंदर, किसी भी तरह का इमोशन होता है, हैप्पी, सैड, सोरो, किसी भी तरह का, तो हम सैड को बदल देते हैं एक्सक्लेम्ड में। तो उसने कहा मतलब इमोशन के साथ। अब उसके एग्जैक्ट वर्ड थे ये सारे, क्या थे, these are not rain drops, ये रेन ड्रॉप्स नहीं है, ये बारिश की बूंदें नहीं है, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई, जो आकाश से गिर रही हैं, फॉलिंग मतलब गिर रही हैं आकाश से। दे आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं, ठीक है, नए सिक्कों के साथ कंपेयर किया है, अ, लेंचो ने रेन ड्रॉप्स को। तो जो ये गिर रही हैं ब-, अ, बड़ी, अ, रेन ड्रॉप्स, तो ये न्यू कॉइन है, नए सिक्के हैं। द बिग ड्रॉप्स, जो बड़े वाले ड्रॉप्स हैं, आर टेन सेंट पीसीज, वो दस सेंट के पीसीज हैं। जैसे सेंट क्या होता है, सौ सेंट मतलब वन डॉलर, अमेरिका में डॉलर चलता है, इंडिया में रुपीज चलता है, तो टेन सेंट, ऐसे ही सौ सेंट हो गया वन डॉलर, तो टेन सेंट आप लगा लो कितने होंगे। आ, तो जो बड़े ड्रॉप्स हैं वो दस सेंट पीसीज हैं, दस सेंट मतलब दस सेंट के पीसीज हैं, टुकड़े हैं। एंड और द लिटिल वंस, और जो छोटे वाले हैं आर फाइव्स, और वो पाँच पाँच सेंट के टुकड़े हैं। क्लियर हो गया। नाउ आज ये नेक्स्ट, With a satisfied expression, satisfied मतलब संतुष्टि वाला, एक्सप्रेशन मतलब भाव, चेहरे पर अलग अलग भाव आते हैं, हैप्पी वाला, दुख वाला, किसी भी तरह का भाव। तो एक संतुष्ट भरे एक्सप्रेशन के साथ, भाव के साथ, ही रिगार्डेड, तो उसने ही उसने देखा। यहाँ रिगार्डेड का मतलब है सौ, रिगार्ड के कई मतलब होते हैं, लेकिन इस यहाँ इस कॉन्टेक्स्ट में इसका मतलब है देखा। तो उसने देखा the field, खेतों को, कौन से खेत, ऑफ राइप कॉर्न, पके हुए मकई के खेत, विद इट्स फ्लावर, जो फूलों के साथ में थे, तो उनको देखा। और वो कैसे थे, देख कोमा लगाकर क्या लिख रहे हैं, ड्रेप्ड। ड्रेप्ड का मतलब होता है कवर, तो जो कवर्ड थे मतलब ढके हुए थे, इन अ कर्टेन, पर्दे में, कर्टेन होता है पर्दा, किसका पर्दा, ऑफ रेन, तो बारिश के पर्दे में ढके हुए थे, तो उसने वो सब देखा। क्लियर हो गया। यहाँ पे आप याद कर सकते हैं एक्सप्रेशन मतलब भाव, जो भी हंसी का हो, मतलब हैप्पीनेस का, सोरो का, या आप जीत जाते हैं तो अलग एक्सप्रेशन देते हैं। सेटिस्फाइड मतलब संतुष्टि वाला एडजेक्टिव है। रिगार्ड का यहाँ पर मतलब है देखना। कर्टेन मतलब है पर्दा। ड्रेप का मतलब होता है कवर। राइप कॉर्न is पका हुआ मकई। क्लियर हुआ। यहाँ पे भी लिखा हुआ है ड्रेप का मतलब कवर्ड, यानी कि क्लोथ से। बट लेकिन सडनली अचानक से अ स्ट्रॉन्ग विंड, मतलब एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग मजबूत जो हवा का झोंका है, तो बड़ी ही मजबूत हवा, विंड। एक होता है W I N D wind, wind ये वर्ब होती है, वाइंड मतलब लपेटना, लपेटना, और विंड हवा होती है, बोलने में अंतर है, ये होता है वाइंड लपेटना वर्ब, और विंड होती है हवा। तो एक स्ट्रॉन्ग हवा जो है बिगेन टू ब्लो, वो चलने लगी। ब्लो मतलब हवा का चलना, बिगेन मतलब शुरू होना, तो शुरू होगी हवा चलना एक स्ट्रॉन्ग। एंड और अलॉन्ग विद द रेन, और बारिश के साथ, अलॉन्ग विद द रेन बारिश के साथ, वेरी लार्ज हेल स्टोन्स, बहुत ही बड़े बड़े, लार्ज is बड़े बड़े, हेल मतलब होता है ओले, ओले वाले पत्थर, मतलब बड़े बड़े ओले जो थे, बिगेन टू फॉल, वो भी गिरने लगे बारिश के साथ। क्लियर हो गया सारा। यहाँ पे हेल स्टोन्स मतलब हो गया बड़े बड़े ओले, और वेरी लार्ज हेल स्टोन सारा सब्जेक्ट है, बिगेन यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म। ऊपर देखे तो अ स्ट्रॉन्ग विंड सब्जेक्ट है, बिगेन वर्ब की सेकंड फॉर्म, एंड के साथ सेंटेंस को जोड़ा हुआ है। क्लियर हो गया यहाँ तक। तो लेकिन अचानक से स्ट्रॉन्ग विंड विंड चलने लगी और इस बारिश के साथ बड़े बड़े ओले गिरना शुरू हो गए।
दीज ये सब, ट्रूली सच में, did resemble मिलते जुलते थे, new silver coin silver coin से। रिजेंबल मतलब होता है मिलना, जैसे his face resembles your face, उसका चेहरा तुम्हारे चेहरे से मिलता है, तो रिजेंबल। अगर आप यहाँ did use नहीं करते हैं तो रिजेंबल्ड लिख सकते हैं, पर जोर देने के लिए किसी बात पर एम्फेटिक सेंटेंस इनको हम बोलते हैं, तो एम्फेटिक सेंटेंस में हम डिड लगाते हैं, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। तो ये क्या थे? आ, सच में न्यू सिल्वर कॉइन जैसे थे सच में। दी बॉयज़ जो लड़के थे, कोमा लगा के बता रहे हैं उनकी कंडीशन कैसी थी। एक्सपोजिंग मतलब प्रकट करते हुए, देमसेल्व्स खुद को टू the rain, मतलब सीधा सा है कि बारिश के संपर्क में आते हुए, तो वो जो लड़के थे रेन आउट, वो बाहर भागे, टू कलेक्ट इकट्ठा करने, द फ्रोजन पर्ल्स, पर्ल्स मतलब मोती, फ्रोजन मतलब जमे हुए, तो जमे हुए मोती तो इकट्ठा करने के लिए वो बाहर की तरफ भागे। तो ऑब्वियसली कपड़े उतार के बच्चे भागते हैं बारिश में, तो एक्सपोज कर देते हैं अपनी बॉडी को, तो एक्सपोजिंग देमसेल्व्स, किसको एक्सपोज कर रहे थे? खुद को बारिश में। तो क्लियर हो गया, यहाँ पर द बॉयज सब्जेक्ट है, फिर रैन आउट वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी है, उसके बाद सब अदर वर्ड्स, और बॉयज़ के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन देने के लिए कोमा लगाया, वर्ब से पहले कोमा लगाया, बीच में बता दिया उसके बारे में, बॉयज़ के बारे में। So again it is all about rules, rule आते होंगे तो इंग्लिश पूरी समझ में आएगी। अब क्या हुआ, फिर डबल इन्वर्टेड कोमाज लगाए, एक्सक्लेम्ड द मैन, तो आदमी ने कहा, एक्सक्लेम लिखा है सैड की जगह, मतलब थोड़ा सा एक्सप्रेशन के साथ उसने कहा it's really getting bad now, अब ये तो बहुत बुरा हो रहा है। गेट बैड मतलब बुरा होना, तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है। इट्स रियली मतलब सच में बुरा हो रहा है अब, तो उस आदमी ने कहा। I hope आशा करता हूँ, इट पासिस क्विकली कि ये जल्दी से गुजर जाए। तो इट मौसम के लिए यूज़ कर रहे हैं, पास मतलब गुजरना, इट सब्जेक्ट है तो ई एस लगा दिया पास के साथ, और क्विकली मतलब जल्दी से। मैं आशा करता हूँ ये जल्दी से गुजर जाए। It did not pass quickly, ये जल्दी से नहीं गुजरा, मतलब वो बारिश होती रही काफ़ी देर तक। फॉर एन आवर, एक घंटे तक, द हेल रेन्ड, जो ओले थे वो बरसे, रेन यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो एक घंटे तक या एक घंटे के लिए वो जो ओले हैं वो बरसे। कहाँ पे बरसे? ऑन द हाउस, मकान पर, द गार्डन, उस गार्डन पर, द हिल साइड, हिल के साइड में बरसे, द कॉर्नफील्ड, मकई के खेत में बरसे, ऑन द होल वैली, पूरी की पूरी घाटी में बरसे।
The field was white, अब वो जो खेत थे पूरे वाइट थे, एज if मानो कि कवर्ड विद सॉल्ट, जैसे कि नमक से भर गए हों। तो फील्ड सब्जेक्ट, वाइट एक एडजेक्टिव है, एज if sentence जोड़ रहा है कनेक्टर, फिर sentence. Now not a leaf remained, मतलब एक पत्ता भी नहीं बचा। लीफ मतलब पत्ता, नॉट अ लीफ मतलब एक पत्ता भी नहीं, रिमेन्ड मतलब बचा, पास्ट इंडेफिनिट हो गया, रिमेन्ड वर्ब की second form, not a leaf subject, एक पत्ता भी नहीं बचा। ऑन द ट्रीज, पेड़ों पर। The corn was totally destroyed, जो मकई था वो पूरी तरह से, टोटली मतलब पूरी तरह से, डिस्ट्रॉयड मतलब तबाह हो गए थे। The flowers, जो फूल थे, वर गॉन, वो जा चुके थे, फ्रॉम द प्लांट्स, पौधों से। तो वो जो, अ, फ्लावर्स थे मकई के, अ, उन पे, तो वो भी मतलब टूट गए थे, वो जा चुके थे, डिस्ट्रॉय हो चुके थे। लेंचोज सोल, लेंचो की आत्मा, वॉज फिल्ड, वो भर गई थी सैडनेस के साथ, विद सैडनेस। तो फिल्ड यहाँ पे एडजेक्टिव है, गोन यहाँ पर एडजेक्टिव है, डिस्ट्रॉयड यहाँ पर एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव से पहले इज एम आर पास्ट में वॉज वर का यूज होता है। ठीक है, तो अब आ जाइए आगे। व्हेन, जब, द स्टॉर्म हैड पास्ड, जब तूफान, स्टॉर्म मतलब होता है तूफान, तो जब तूफान जा चुका था, पास जा चुका था, ही स्टूड, वह खड़ा हुआ, इन द मिडल, बीच में, ऑफ द फील्ड, खेत के, and said to his sons, और अपने बेटों से कहा। देख रहे हैं आप ये खेत के बीच में खड़ा हुआ लेंचो, तो इसने अपने बेटों से क्या बोला, अ प्लेग ऑफ लोकस्ट्स। ये लोकस्ट क्या होता है? लोकस्ट मतलब होता है टिड्डी, हिंदी में जानते हैं आप, टिड्डी दल होता है। ये इंसेक्ट्स होते हैं, छोटे-छोटे कीड़े, विच फ्लाई, जो उड़ते हैं, इन बिग स्वार्म्स, मतलब बड़े-बड़े ग्रुप्स में, एंड डिस्ट्रॉय क्रॉप्स, और फसलों को बर्बाद कर देते हैं। हिंदी में बोलते हैं टिड्डी ग्रुप। तो टिड्डियों का दल जो था, तो उससे जो प्लेग फैलता है, मतलब बीमारी फैलती है, तो अ प्लेग ऑफ, uh, लोकस्ट्स, ये वर्ड आप याद जरूर कर लीजिएगा। तो अ प्लेग मतलब बीमारी जो टिड्डियों से फैलती है, वुड, uh, वुड हैव लेफ्ट, इसने छोड़ा होता। ठीक है, uh, जब हम कल्पना करते हैं पास्ट की, उसने ऐसा किया होता, तो हम यूज़ करते हैं, uh, ये लॉन्ग पास्ट है, तो इसमें हम क्या करते हैं, वुड हैव, uh, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। ये कंडीशनल सेंटेंस में आप पढ़ेंगे। तो, uh, उसने छोड़ा होता, वुड हैव लेफ्ट, क्या छोड़ा होता, मोर देन दिस, इससे ज़्यादा। तो कहने का मतलब है अगर वो जो टिड्डी दल है उसने अटैक किया होता ना, वो भी इससे ज़्यादा फसल छोड़ के जाती, लेकिन इस तूफान ने तो, आ, सब कुछ ही बर्बाद कर दिया। So a plague of locusts would have left more than this, इससे ज़्यादा उन्होंने छोड़ा होता। द हेल, जो ये ओले हैं, हैज़ लेफ्ट नथिंग, इन्होंने कुछ नहीं छोड़ा है। लेफ्ट वर्ब की थर्ड फॉर्म, हेल सब्जेक्ट, तो इसने कुछ नहीं छोड़ा है।
This year इस साल वी विल हैव हमारे पास होगा नो कॉर्न, कोई भी कॉर्न नहीं, मतलब हमारे पास कोई भी आ, मकई नहीं होगा। That night वो रात was a sorrowful sorrowful one, मतलब वो रात आ, दुख भरी रात थी। ऑल आर वर्क हमारा सारा काम फॉर नथिंग किसी भी चीज़ के लिए नहीं, मतलब हमारा जो सारा काम था उसके बदले हमें कुछ नहीं मिला, वो सब बर्बाद हो गया। फॉर नथिंग मतलब किसी भी चीज़ इन रिटर्न हमें नहीं मिली। देयर इज़ नो वन कोई भी नहीं है, हु जो कैन हेल्प अस जो हमारी मदद कर सकता है। हु रिलेटिव प्रोनाउन है जो उस व्यक्ति के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो कोई भी नहीं है जो हमारी मदद कर सकता है। वी विल ऑल हम सब गो हंगरी भूखे रह जाएंगे दिस ईयर इस साल। तो गो हंगरी या रिमेन हंगरी मतलब होता है भूखे रह जाना, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस। तो सारे वही टेंसेस यूज़ हो रहे हैं, जिनको इंग्लिश आती है उनको समझ में आ रहा होगा, जिनको नहीं आते रूल्स उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। तो ये अब अभी थोड़ा हमने पढ़ लिया, अभी और पढ़ेंगे। इसके क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ, बाकी आंसर आप मैच कर लीजिएगा। What did Lencho hope for, Lencho को किस चीज़ की आशा थी, होप थी। पास्ट इंडेफिनिट है, डिड लगा है, तो उसको आशा किसकी थी, रेन की। दूसरा, why did Lencho से, लेंचो ने क्यों कहा, क्या कहा, the rain drops were like new coins, कि जो रेन ड्रॉप्स हैं वो नए सिक्कों की तरह थी, उसने क्यों कहा। How did the rain change, बारिश कैसे बदली। What happened, क्या हुआ, टू लेंचोज फील्ड्स, लेंचो के फील्ड्स को। फोर्थ है, what were Lencho's feelings, Lencho की फीलिंग्स क्या थी, उसकी भावनाएं क्या थी। व्हेन जब द हेल स्टॉप्ड, जब ये ओले पड़ना बंद हुए। तो क्वेश्चन आंसर आप अपनी बुक में देख लीजिएगा, आपके टीचर्स बता देंगे, बाकी लेसन्स आपको समझ में आएगा तो आप अपने आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, बट लेकिन, in the hearts of all, लेकिन सबके दिलों में, कौन सब, who lived जो रहते थे, इन that solitary house, उस एकांत या उस अकेले हाउस में। सॉलिटरी मतलब होता है एकांत या अकेला, ठीक है, अलोन जिसको बोलते हैं। सो, सबके दिलों में कौन सब, who lived जो रहते थे uh, उस सॉलिटरी मतलब एकांत या अलोन हाउस में। और ये कहाँ था, in the middle of the valley, उस घाटी के बीच में। तो उन सबके दिल में क्या था, there was a single hope, सिर्फ एक ही आशा थी। कौन सी आशा, हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान से मदद की। डोंट बी सो अपसेट, ये डबल इन्वर्टेड कॉमा में लगा है, डोंट बी सो अपसेट, जैसे डोंट बी सैड, दुखी मत हो, डोंट बी सो अपसेट, नाराज मत हो, इंपेरेटिव सेंटेंस है, बी यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसका मतलब है होना, तो नाराज मत हो। इवन दो, हालांकि, दिस सीम्स, यह लगता है, लाइक अ टोटल लॉस, पूरे के पूरे लॉस की तरह, मतलब जैसे सब बर्बाद हो गया ऐसा ये दिखता है। क्लियर। यहाँ पर इवन दो का मतलब होता है हालांकि, सीम मतलब होता है लगना। दिस ये सब्जेक्ट है, सीम या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, एस लगा हुआ है, ये लगता है लाइक किसके जैसा, और टोटल लॉस कि सब बर्बाद हो गया। रिमेंबर, याद रखो, no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता है। नो वन सब्जेक्ट है, डाई मतलब मरना, इस नो वन सिंगल है इसलिए एस लगा दिया, डाई के साथ ऑफ तो लगता ही है, उसके बाद हंगर, भूख से मरना, die of hunger. No one comes, कोई नहीं आता है, नो वन गोज, कोई नहीं जाता है, नो वन स्टडीज, कोई भी नहीं पढ़ता है, नो वन डाइज, कोई भी नहीं मरता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। और क्या यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा में नीचे भी है, that is what, यही है दे से, that's what they से, यही है वे कहते हैं जो, क्या बोलते हैं, no one dies of hunger, कोई भी भूख से नहीं मरता है। नेक्स्ट है ऑल थ्रू द नाइट, यानी कि थ्रू आउट द नाइट, पूरी रात भर, थ्रू आउट द डे दिन भर, तो यहाँ रात लिखी है थ्रू आउट द नाइट या ऑल थ्रू द नाइट, तो रात भर लेंचो थॉट, लेंचो ने सोचा, ओनली ऑफ, सिर्फ के बारे में, किसके बारे में सोचा, हिज वन होप, उसकी केवल एक आशा जो थी उसके बारे में सोचा। और कौन सी आशा थी, द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान की सहायता। तो पहली उसकी होप क्या थी कि बारिश हो जाए, और दूसरी होप क्या है, बर्बाद होने के बाद सब कुछ, कि भगवान की मदद मिल जाए। तो पूरी रात लेंचो ने सोचा सिर्फ एक आशा के बारे में, आशा थी द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान की मदद। और भगवान कौन, अब ये हुज रिलेटिव प्रोनाउन यूज कर दिया भगवान के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन देने के लिए। हुज आईज, जिसकी आंखें, सी एवरीथिंग, सब कुछ देखती हैं। तो भगवान के लिए बोल रहे हैं जिसकी आंखें सब कुछ देखती हैं। इवन यहाँ तक कि what is deep, जो गहराई में है, किसके गहराई में, इन वंस कंसाइंस, एक व्यक्ति की अंतरात्मा में। कंसाइंस मतलब होता है अंतरात्मा, इनर सेंस, जो आपको अंदर से लगता है। देखिए यहाँ भी लिखा हुआ है conscience and inner sense of right and wrong, मतलब अंदर जो लगता है सही है गलत है, अंतरात्मा की आवाज़, आत्मा की आवाज़। तो जो उसके अंदर भी चल रहा है ना, तो भगवान कौन, हुज आईज, जिसकी आंखें देख सकती है सब कुछ, एवरीथिंग, इवन यहाँ तक कि जो हमारे कंसाइंस के अंदर है, ठीक है, उसके गहराई में वो भी देख सकती हैं। और आंखें तो हमने पढ़ ली, लेकिन यहाँ पे और क्या लिखा है, एज, जैसा कि ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, जैसा कि उसको निर्देश दिया गया था, यानी कि जैसा कि उसको बताया गया था। यहाँ पर as he had been instructed, as मतलब जैसे कि ही हैड बीन इंस्ट्रक्टेड, ये है हमारा past perfect tense passive voice का, इसलिए हैड का पैसिव है हैड बीन, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म।
तो हुज यहाँ रिलेटिव प्रोनाउन, इवन यहाँ तक की, तो काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट बीच में यूज़ कर दिए, तो जिसको रूल आते हैं वो समझ पाएगा, बाकी के लिए मुश्किल है। पर हिंदी बता देता हूँ दोबारा कि रात भर लेंचो सोचता रहा सिर्फ एक ही आशा के बारे में। कौन सी आशा? हेल्प ऑफ गॉड। और गॉड कौन? हुज आईज, जिसकी आंखें, as he had been instructed, जैसा कि उसको बताया गया था, मतलब लेंचो को किसी ने तो बताया होगा, तो इसलिए लिखा है as he had been instructed. क्या बताया गया था कि उसकी आंखें सब कुछ देखती है, इवन यहाँ तक कि, अ, what is deep, गहराई में क्या है, किसकी गहराई में, इन वंस कंसाइंस, किसी के अंतःकरण में। इसके बाद है लेंचो वॉज, लेंचो था, an ox of a man. ये वर्ड अच्छा है फ्रेज, इसको आपको याद करना चाहिए। ऑक्स मतलब होता है बलद, ठीक है, बैल बोल देते हैं, ऑफ अ मैन। तो एक आदमी में से अगर बैल निकल रहा है तो इसका मतलब ये हुआ कि वो आदमी बैल की तरह मेहनती है, मेहनत कर रहा है, बैल की तरह वेल बिल्ट है, मतलब बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो an ox of a man का मतलब हुआ वेल बिल्ट, जो बहुत अच्छे से मतलब शरीर उसका स्ट्रॉन्ग हो और जो मेहनती हो, तो उसी को बोला है an ox of a man. तो लेंचो काफ़ी वेल बिल्ट और मेहनती था, इंडस्ट्रियस था, हार्ड वर्किंग था। वर्किंग लाइक एन एनिमल, जो काम करता था जानवर की तरह, इन द फील्ड्स, खेत में। बट लेकिन, स्टिल, लेकिन अभी भी, ही न्यू, वो जानता था how to right, लेकिन फिर भी वो जानता था कि कैसे लिखते हैं, मतलब उसको लिखना आता था। He knew how to write, उसको लिखना आता था। अक्सर खेत में काम करने वालों को लिखना नहीं आता, लिखना पढ़ना, पर उसको आता था। The following Sunday, अगले संडे को, एट डे ब्रेक, जैसे एट नाइट होता है रात को, ऐसे डे ब्रेक मतलब दिन का जो ब्रेक था, तो उस समय, तो अगले संडे दिन के ब्रेक के time he began to write, उसने लिखना शुरू किया। ही सब्जेक्ट बिगेन वर्ब की सेकंड फॉर्म, लिखना शुरू किया अ लेटर, एक पत्र। कौन सा पत्र? विच, जिसे, विच रिलेटिव प्रोनाउन है, लेटर के लिए यूज किया गया है, जिसे ही हिमसेल्फ, वह खुद, वुड कैरी, ले जाएगा, कैरी मतलब ले जाना, टू टाउन, कस्बे में, एंड प्लेस, और उसको डालेगा इन द मेल, मेल में। तो मेल बॉक्स आप जानते हैं, इस तरह का एक मेल होता है, इस तरह उसमें हम लेटर डाल देते हैं, तो उसको बोलते हैं मेल। तो वो उसमें डालेगा वहाँ पे ले जाके। और यहाँ पे वुड क्यों यूज़ हुआ है, विल लगना चाहिए, अ, ले जाएगा के लिए फ्यूचर। तो ये देखिए इससे पहले पास्ट लगा हुआ है, तो ये हमारा पास्ट प्लस वुड का लेसन हुआ, इसलिए विल का वुड। तो आगे है it was, यह था, क्या था? Nothing less than a letter to God, मतलब भगवान को पत्र से कम नहीं था, मतलब भगवान के लिए पत्र था, ठीक है। तो नथिंग लेस देन मतलब से कम नहीं, किससे कम नहीं? एक पत्र से। कौन सा पत्र? टू गॉड, भगवान को। नेक्स्ट है गॉड, भगवान, ही रोट, उसने लिखा। अब डबल इन्वर्टेड कॉमाज में उसने लिखा भगवान, और, और क्या लिखा देखिए आगे भी डबल इन्वर्टेड कॉमाज है यहाँ तक। तो उसके एग्जैक्ट वर्ड क्या थे लेटर पे लिखे हुए कि गॉड भगवान, इफ़ अगर यू डोंट हेल्प मी, अगर आप मेरी मदद नहीं करते हैं या मदद नहीं करेंगे, माय फैमिली एंड आई, मैं और मेरा परिवार, विल गो हंग्री, भूखे रह जाएंगे, दिस ईयर, इस साल। आई नीड अ हंड्रेड पैसोज, मुझे सौ पैसोज की ज़रूरत है, नीड ज़रूरत है सौ पैसोज की, इन ऑर्डर टू सो, बोने के लिए, खेत में हम बीज बोते हैं, बोने का मतलब सो, इन ऑर्डर टू का मतलब ताकि, ताकि हम बो सकें या बोने के लिए, माई फील्ड मेरे खेतों को, अगेन फिर से। तो वो लिख रहा है मुझे सौ पैसों की ज़रूरत है, पैसोज की, आ, बोने के लिए अपने खेत को फिर से, एंड टू लिव और जीने के लिए, अनटिल कब तक, जब तक कि द क्रॉप कम्स, जब तक कि फसल नहीं आ जाती, अनटिल मतलब, आ, जब तक नहीं, द क्रॉप्स कम फसल आ जाती, जब तक फसल नहीं आ जाती। क्लियर हो गया है सारा भी। आगे लिखा उसने बिकॉज क्योंकि the hail storm, hail storm मतलब, आ, ओलो वाला तूफान, फिर, अ, डॉट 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 लगा दिया, मतलब इसके आगे और भी लिखा था बट यहीं तक। तो ये उसने लिखा। और पैसोज क्या होता है, जैसे डॉलर रुपीज़ हैं ऐसी पैसोज है, उस समय में पैसोज चलते थे। ही रोट, उसने लिखा, टू गॉड भगवान को, ऑन द एनवेलप, एनवेलप पर एक कागज होता है, एनवेलप बोलते हैं इसको, इसके ऊपर लिखा जाता है टू, मतलब आप किसको लिख रहे हैं, दूसरी साइड लिखा जाता है फ्रॉम, मतलब, आ, किसकी तरफ से लिखा जा रहा है। इस एनवेलप के अंदर लेटर डलता है, ठीक है, तो ये एनवेलप कहलाता है ये। तो ही रोट, इसने लिखा टू गॉड भगवान को, ऑन द एनवेलप, इस एनवेलप पर, पुट द लेटर इनसाइड, और इसके अंदर उसने पत्र डाला। पुट का सेकेंड फॉर्म पुट ही होता है, तो ये सेकेंड फॉर्म लगी है, उसने पत्र डाला इनसाइड अंदर, एंड और स्टिल ट्रबल्ड, मतलब अभी भी वो परेशानी था, तो इस अवस्था में वेंट टू टाउन, टाउन चला गया। तो इस सेंटेंस में ही जो है सब्जेक्ट है, ही रोट उसने लिखा, कोमा लगा के एक और सेंटेंस जोड़ दिया, ही पुट उसने डाल दिया, फिर कोमा डाल के लिख दिया ही वेंट वो चला गया। तो एक ही सेंटेंस में, अ, तीन तीन सेंटेंस जोड़े, he wrote, he put, he went. तो ही बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, तो पहले पे कोमा लगा दिया, फिर, अ, दूसरे से पहले एंड लिख दिया, फिर लिख दिया वेंट। आगे है at the post office, post office में ही प्लेस्ड अ स्टैम्प, उसने एक स्टैम्प लगाई ऑन द लेटर, पत्र पर, एंड ड्रॉप्ड और डाल दिया इट इसे, मतलब उस लेटर को, इनटू द मेल बॉक्स, इस डब्बे में, मेल बॉक्स में।
ठीक है, प्लेस अ स्टैम्प, स्टैम्प लगाना, अफिक्स करना, ड्रॉप डाल देना। अब क्या हुआ, one of the employees, employees कौन होते हैं, कर्मचारी जो काम करने वाले होते हैं। और अगर ई एस की जगह मैं ई आर लगा दूं तो ये हो जाएगा एम्प्लॉयर, मतलब मालिक। बट हम यहाँ एम्प्लॉयज़ की बात करें, कर्मचारियों की जो वहाँ काम करते हैं, तो उन कर्मचारियों में से one, one of the employees, उनमें से एक वेंट गया टू हिज बॉस, अपने बॉस के पास, लाफिंग हंसते हुए, हार्टेडली मतलब ज़ोर ज़ोर से, एंड शोड हिम और उसको दिखाया, बॉस को दिखाया, द लेटर, वो पत्र। कौन सा पत्र? टू गॉड, जो भगवान को लिखा गया। अब यहाँ हु लिखा हुआ है, रिलेटिव प्रोनाउन किसके लिए यूज़ किया गया है? इस एक व्यक्ति के लिए, इन एम्प्लॉयज़ में से जो, उनमें से एक गया था उसके लिए। तो कर्मचारियों में से एक, कौन कर्मचारी? हु वॉज अ पोस्टमैन, जो पोस्टमैन था, एंड ऑल्सो हेल्प्ड, और जो मदद करता था एट द पोस्ट ऑफिस में। तो वो वेंट गया टू हिज बॉस, अपने बॉस के पास, जोर से हंसते हुए, ठहाके लगाते हुए, और उसको दिखाया लेटर टू गॉड। तो यहाँ पे one of the employees subject है, इसका वेंट जो है और शोड ये लगी हुई है वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस, और हु रिलेटिव प्रोनाउन। आगे आ जाइए, नेवर इन हिज करियर, मतलब कभी भी नहीं अपने करियर में, एज अ पोस्टमैन, करियर कैसा, एक पोस्टमैन के रूप में, हैड ही नोन, वह जानता था, दैट एड्रेस, ऐसा कोई भी एड्रेस, अपने पूरे करियर में वो नहीं जानता था ऐसा कोई भी एड्रेस। अब आप सोच रहे होंगे ये ट्रांसलेशन कैसे यूज़ हुई, तो मैं आपको बता देता हूँ। I knew, मैं जानता था, ये हो गया पास्ट इंडेफिनिट। अगर मैं इसमें समय ऐड करना चाहूँ, जैसे यहाँ पे ऐड किया गया है करियर, ठीक है, करियर बता रहे हैं कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक इस बीच, तो जब ये टाइम इन टेंस आता है तो हम क्या करते हैं, पास्ट इंडेफिनिट को चेंज करते हैं पास्ट परफेक्ट में। तो I knew का हो गया I had known, मैं नहीं जानता था, ठीक है, और कभी भी नहीं है तो नेवर लगा दिया, I had never known that address, ऐसा एड्रेस मैं कभी भी नहीं जानता था। फिर क्या किया इन्होंने, ये जो हैड है इसको उठा के बाहर पटक दिया, यहाँ पे देखिए, यहाँ से हैड उठाया, यहाँ पे लगा दिया, और यहाँ ही लगा हुआ है, पोस्ट मास्टर की बात हो रही है, पोस्टमैन की। तो जब ये हैड यहाँ पे लगाया तो इसको इन्वर्जन कहा जाता है, जैसे नो सूनर के लेसन में हमने किया था तो ये इन्वर्जन होता है, ऐसी ओनली का लेसन भी हमने किया था, तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज़ हुआ है। और जो ये नेवर है, अदर वर्ड है, इसको उठा के आप यहाँ पे लगा सकते हैं या लास्ट में भी लिख सकते हैं। तो कभी भी नहीं अपने करियर में उसने देखा एक पोस्टमैन के रूप में, वह जानता था ऐसा कोई भी एड्रेस, तो ये इसका मेन रूल है। तो हो सकता है कईयों को मुश्किल लगे, जिनको रूल नहीं आते उनको लगेगा पता नहीं क्या बता दिया। तो ऑब्वियसली इसमें आप लोगों की मिस्टेक है, क्योंकि आप लोगों ने इंग्लिश को नहीं सीखा। सीख लीजिए, सब कुछ समझ में आएगा। आगे है द पोस्ट मास्टर।
अब पोस्ट मास्टर के बाद उनका नेचर बता रहे हैं फैट मतलब मोटा। पोस्ट मास्टर कैसा था? फैट था, मोटा था। एमिएबल मतलब मिलनसार था। एमिएबल की इंग्लिश होती है फ्रेंडली एंड प्लेजेंट, मतलब हिंदी सीधी सीधी याद रख लो, मिलनसार जो सबके साथ मिलजुल कर रहता है। तो पोस्ट मास्टर जो मोटा और मिलनसार था, फेलो मतलब साथी, तो मिलनसार साथी। ऑल्सो तो ये भी ब्रोक आउट लाफिंग, ये भी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। तो ब्रेक आउट लाफिंग मतलब होता है ज़ोर ज़ोर से हंसना, ब्रेक आउट यहाँ पे वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो वो भी हंसने लगा। बट लेकिन ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन लगभग, ऑलमोस्ट मतलब लगभग, इमीडिएटली तुरंत, लेकिन लगभग तुरंत ही टर्न्ड सीरियस, वो सीरियस हो गया, गंभीर हो गया। ही सब्जेक्ट टर्न वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो थोड़ा सा गंभीर हो गया वो, सीरियस हो गया। एंड और कोमा लगा के टैपिंग the letter, letter को टैप करते हुए, जैसे आप उंगली से टेबल पे उसको ठक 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 कर रहे हैं, ऐसे उसने टैप किया लेटर को, ठक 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 किया ऑन his desk, अपने डेस्क पर, मेज पर। कमेंटेड, तो वो सीरियस हो गया और टैप करते हुए डेस्क पर उस लेटर को कमेंटेड, उसने कमेंट किया। क्या कमेंट किया? अब ये देखिए डबल इन्वर्टेड कॉमास लगे हैं, ये एक्सक्लेमेटरी साइन है। तो क्या बोला उसने? What faith, क्या विश्वास है। I wish I had the faith, काश मेरे पास भी ऐसा विश्वास होता। ये हमारा I wish का लेसन है जिसमें हमने सेवन यूजेस किए थे। I wish I were, I wish I had, I wish I could, I wish I could have, I wish I would, ऐसे बहुत सारे हैं सेवन कॉन्सेप्ट। तो काश मेरे पास भी विश्वास होता। कैसा विश्वास? ऑफ the man, उस आदमी जैसा। कौन आदमी? Who wrote this letter, जिसने ये पत्र लिखा, राइट। और क्या बोला? स्टार्टिंग अप और कॉरेस्पॉन्डेंस विद गॉड, भगवान के साथ वार्तालाप शुरू करना। कॉरेस्पॉन्डेंस क्या होता है? मान लो ये कॉलेज है, कॉलेज के अंदर आप रोज स्कूल कॉलेज जाते हैं, तो आप रेगुलर स्टूडेंट है कॉलेज के। अगर आप अपने घर पे बैठ के पढ़ते हैं, सिर्फ एग्जाम देने कॉलेज में जाते हैं, तो आप कॉरेस्पॉन्डेंस कर रहे हैं। हो सकता है कॉलेज दिल्ली में हो, आपका घर चंडीगढ़ में हो, तो एग्जाम के टाइम आप जा रहे हैं सिर्फ, तो आप कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स कर रहे हैं, कॉरेस्पॉन्डेंस डिग्री कर रहे हैं। तो एक तरह से एक दूसरे के साथ संपर्क में रहना, ठीक है, उसको कॉरेस्पॉन्डेंस बोल देते हैं। तो starting up a correspondence with God, ये देखिए एक्सक्लेमेटरी साइन लगा है कि भगवान के साथ मतलब इस तरह से बातचीत करना, तो क्या विश्वास है, काश मेरे पास भी इस आदमी जैसा विश्वास होता जिसने ये पत्र लिखा। Now next है सो, इसीलिए in order not to shake the writer's faith in God, मतलब इन ऑर्डर टू होता है ताकि, और नॉट लगाना है तो बीच में लगा दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, जो विश्वास है राइटर्स का फेथ है भगवान पर, तो वो शेक ना हो जाए, ठीक है, राइटर का विश्वास भगवान से डोल ना जाए, शेक ना हो जाए, शेक मतलब डोलना, तो वो न हो जाए, इन ऑर्डर not to, कि वो न हो जाए। सो, इसीलिए the post master came up with an idea, तो वो एक आइडिया के साथ आया, मतलब उसको एक तरकीब सूझी। कौन सी तरकीब? आंसर the letter, उस पत्र का जवाब देना। बट लेकिन when he opened it, जब उसने उसको खोला, it was evident, यह क्लियर था। एविडेंट मतलब होता है क्लियर, अच्छा वर्ड है, याद करना चाहिए। क्लियर, स्पष्ट या ऑब्वियस, एविडेंट। तो ये स्पष्ट था जब उसने उस पत्र को खोला, दैट की टू आंसर it, मतलब इसका जवाब देने के लिए ही नीडेड, उसको ज़रूरत थी समथिंग मोर देन गुडविल, सद्भावना से कहीं और ज़्यादा कुछ। गुडविल क्या होता है? सद्भावना, अच्छी भावना। तो कह रहा है कि यार सद्भावना से तो काम नहीं चलेगा, उससे कुछ ज़्यादा देने की ज़रूरत है। ही नीडेड समथिंग मोर, उसको और ज़्यादा की ज़रूरत थी then goodwill, सद्भावना के से ज़्यादा, इंक एंड पेपर इनसे ज़्यादा। बट लेकिन ही stuck to his resolution, लेकिन उसका जो ये रेजोल्यूशन था, अच्छा वर्ड है रेजोल्यूशन मतलब होता है संकल्प करना। जैसे न्यू ईयर रेजोल्यूशन होता है, नए साल पे आप अलग अलग संकल्प संकल्प करते हैं कि मैं इस दिन ये काम करूँगा, जिम जाऊँगा या कसरत करूँगा, रनिंग करूँगा, ऐसे ऐसे प्लान बनाते हैं, उनको रेजोल्यूशन बोलते हैं, संकल्प। और स्टक मतलब फंसा हुआ, अटकना। तो बट ही स्टक, लेकिन वो अटक गया अपने संकल्प के आगे। ही आस्क्ड फॉर मनी, उसने पैसे मांगे। आस्क फॉर मतलब मांगना, उसने पैसे मांगे किससे? फ्रॉम his employees, अपने कर्मचारियों से। ही हिमसेल्फ, उसने खुद गेव दिए, पार्ट ऑफ his salary, अपनी सैलरी का कुछ हिस्सा, तो उसने भी खुद अपनी सैलरी का कुछ हिस्सा दिया। एंड और सेवरल फ्रेंड्स ऑफ his, और उसके जो कुछ दोस्त हैं, वर, उसके जो कुछ दोस्त थे, ओब्लाइज्ड, वो बाध्य थे। बाध्य मतलब होता है उनके लिए कंपलसरी है वो चीज़, तो बंधन में थे, उनको करना ही, देना ही देना है। तो सेवरल फ्रेंड जो थे उसके, वो बाध्य थे टू गिव समथिंग, कुछ न कुछ देने के लिए, for an act of charity. Charity मतलब दान, एक्ट मतलब काम, तो दान का काम, फॉर मतलब के लिए, तो दान के काम के लिए कुछ देने के लिए वो बाध्य थे, मतलब उनको देना ही था, कंपलसरी था उनके लिए भी। क्लियर हुआ यहाँ तक? अब क्या हुआ उसके बाद? It was impossible, ये असंभव था फॉर हिम, उसके लिए, टू गैदर, इकट्ठा करना। गैदर होता है इकट्ठा करना, कलेक्ट करना, तो उसके लिए मुश्किल था इकट्ठा करना, टुगेदर एक साथ। क्या इकट्ठा करना? द हंड्रेड पैसोज, सौ पैसोज इकट्ठा करना मुश्किल था। सो, इसीलिए he was able to send, वो भेज पाया द फार्मर, फार्मर को only a little more than half, मतलब आधे से थोड़े से ज़्यादा ही भेज भेज पाया। मान लो हाफ हो गया पचास, पचास से थोड़े से ज़्यादा साठ, पैंसठ, सत्तर, इतने वही भेज पाया। तो एबल टू का लेसन, एबल टू मतलब समर्थ होना, तो वो समर्थ था भेजने के लिए सिर्फ आधे से थोड़े से ज़्यादा पैसे।
He put the money, उसने पैसे डाले इन एन एनवेलप, उस एनवेलप में। एड्रेस्ड, जो एड्रेस जिस पे था किसका, टू लेंचो। तो एड्रेस्ड टू लेंचो मतलब जो, जो जाना था लेंचो को उसके एड्रेस पर। एंड विद it, और इसके साथ अ लेटर, और एक पत्र भी भेजा, कंटेनिंग, जिसमें था, कंटेन मतलब होता है शामिल होना, जिसमें कुछ होना, किसी चीज़ में कुछ का होना, मतलब स्टोर होना, कंटेन करना। तो अ लेटर, एक पत्र भी था, कौन सा पत्र, कंटेनिंग, जिसमें था ओनली अ सिंगल वर्ड, केवल एक ही शब्द, एज अ सिग्नेचर, अपने साइन के रूप में, और वो था गॉड, सिर्फ यही उसने लिखा। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ आया। इसके कुछ क्वेश्चंस है, जैसे who and what did Lencho have faith in, तो किस पर या किसका और क्या फेथ था लेंचो को। What did he do, उसने क्या किया, यह क्वेश्चन आप अपनी बुकें देख लीजिएगा। दूसरा, who read the letter, पत्र किसने लिखा, who subject है, रेड सेकेंड फॉर्म, पत्र किसने रीड किया, लिखा नहीं सॉरी पढ़ा। तीसरा, what did the post master do, post master ने क्या किया, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, और then मतलब फिर। क्लियर हो गया। अब आ जाइए नेक्स्ट, थोड़ी सी रह गई स्टोरी, इंटरेस्टिंग है, मजा आएगा लास्ट में। द फॉलोइंग संडे, अब अगले संडे को क्या हुआ, लेंचो केम, लेंचो आया, अ बिट अर्लियर, थोड़ा सा पहले, देन यूजुअल, यूजुअल मतलब आमतौर या नॉर्मल, तो जो नॉर्मल टाइम होता है उससे थोड़ा सा पहले आया। टू आस्क, पूछने के, और पूछा उसने, आस्क यहाँ पे पूछने के लिए यूज हुआ है, मतलब कहा, और ये आस्क जो है ये हमारा सैड, सैड जो है वो आस्क में बदला है क्योंकि ये इनडायरेक्ट नरेशन है। क्या पूछा उसने, if there was a letter for him, क्या उसके लिए कोई पत्र है। अब आप सोच रहे होंगे यहाँ पे वॉज कैसे यूज किया, तो is there, is there a letter for me, उसने ये पूछा होगा is there a letter for me, मेरे लिए कोई पत्र है। अब ये इज से स्टार्ट हुआ है, इसका मतलब हिंदी में क्या से हमारा सेंटेंस स्टार्ट हुआ है। तो इनडायरेक्ट नरेशन में क्या करते हैं, जो क्या से सेंटेंस स्टार्ट होते हैं तो इफ या वेदर से जोड़ा जाता है, सैड हमारा बदल जाता है आस्क में, उसके बाद is M R was were में बदलता है। तो वही इनडायरेक्ट नरेशन। तो चार वीडियोस दे रखी है नरेशन पे, देख लीजिएगा इन डिटेल। तो अगले संडे लेंचो थोड़ा सा पहले आया नॉर्मल आवर से, और उसने पूछा कि क्या मेरे लिए कोई पत्र है, और हम यहाँ बोल रहे हैं कि उसने पूछा कि क्या उसके लिए कोई पत्र है। इट वॉज द पोस्टमैन, वो पोस्टमैन ही था, it was the postman himself, वो पोस्टमैन ही था खुद। Who handed the letter to him, जिसने पत्र दिया, हैंडेड मतलब देना, तो who gave या who handed the letter to him, जिसने उसको पत्र दिया, तो पोस्टमैन ने ही उसको दिया। वाइल, जबकि, द पोस्ट मास्टर, जो पोस्ट मास्टर है, कोमा लगा के देखिए यहाँ पे यहाँ तक, तो पोस्ट मास्टर जो है एक्सपीरियंसिंग, अनुभव करते हुए, किसको, द कंटेंटमेंट, संतुष्टि को, कंटेंटमेंट क्या होता है, संतुष्टि, तो सेटिस्फैक्शन या संतुष्टि को अनुभव करते हुए, कौन से, अ, संतुष्टि, ऑफ अ मैन, एक आदमी की, कौन सा आदमी, हु हैज़ परफॉर्म्ड, जिसने किया है अ गुड डीड, अच्छा कर्म, मतलब पोस्टमैन ने खुद ने अच्छा काम किया था उनकी मदद करके, तो ऐसा एक आदमी जिसने एक अच्छा काम किया है, एक अच्छा डीड करा है, मतलब कर्म किया है, तो उस, अ, ऐसा काम करने से जो संतुष्टि मिलती है, तो उसको एक्सपीरियंस करते हुए जो पोस्ट मास्टर है, लुक्ड ऑन, तो वो देख रहा था फ्रॉम हिज ऑफिस, अपने ऑफिस से। क्लियर हो गया? तो इजी है वैसे तो, अगेन रूल नहीं आते होंगे तो मुश्किल लगना ही है। तो अब क्या हुआ, अब देखिए क्या होता है स्टोरी में। Lencho showed not the slightest surprise, surprise मतलब आश्चर्य, स्लाइटेस्ट मतलब थोड़ा सा भी, तो लेंचो ने थोड़ा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया, मतलब उसको थोड़ा सा भी हैरानी नहीं हुई कि भगवान का भी पत्र वापस आ गया। तो लेंचो शोड, लेंचो ने दिखाया नॉट द स्लाइटेस्ट सरप्राइज, मतलब थोड़ा सा सरप्राइज भी नहीं दिखाया, ऑन सीइंग, देख कर, द मनी, पैसे को। सच वॉज हिज कॉन्फिडेंस, ऐसा था उसका कॉन्फिडेंस। बट लेकिन ही बिकेम एंग्री, लेकिन वो गुस्सा हो गया। अब सोचो उसको सत्तर पैसों तो मिल गए, फिर भी वो गुस्सा हो गया और सरप्राइज भी नहीं हुआ कि भगवान ने उसको पत्र लिखा, तो वो गुस्सा हो गया। ही बिकेम एंग्री व्हेन, जब ही काउंटेड द मनी, जब उसने पैसे काउंट करे। ही सब्जेक्ट काउंटेड वर्ब की second form, he subject became verb की सेकंड फॉर्म। तो गुस्सा हो गया जब उसने पैसे गिने। God could not have made a mistake, भगवान, अ, गलती नहीं कर सकता था। कुड हैव का यूज, फिर मेक का हो गया मेड, मेक अ मिस्टेक गलती करना, third form made a mistake, और कुड हैव यूज करते हैं कुछ हो सकता था लेकिन नहीं हुआ। तो God could not have made a mistake, भगवान गलती नहीं कर सकता था। फिर नोर लगा दिया, और ना ही कुड ही हैव डिनाइड, और ना ही वो मुकर सकता था। तो नोर, ये हमारा नोर का लेसन है, जैसे I will not go nor will my friend, मैं नहीं जाऊंगा और ना ही मेरा दोस्त। तो ऐसा ही हमारा नोर का कॉन्सेप्ट था, वही यहाँ पे यूज़ हुआ है। उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब तो लगाते ही हैं, तो वही कॉन्सेप्ट यूज़ हुआ है जिसको ये हमने किया था वर्कबुक पार्ट थ्री के अंदर। सभी लेसन कर रखे हैं, एक भी लेसन नहीं है जो मैंने आपको ना सिखाया हो, सीख लीजिएगा। तो भगवान ऐसी गलती नहीं कर सकता था और ना ही डिनाई कर सकता था, मतलब मना कर सकता था लेंचो, लेंचो को क्या नहीं मना कर सकता था, व्हाट जो ही हैड रिक्वेस्टेड, उसने रिक्वेस्ट किया था, past perfect tense. Now immediately तुरंत, Lencho went up to the window, Lencho window पर गया, to ask for paper and ink, मांगने पेपर और इंक। आस्क फॉर मतलब मांगना, तो विंडो के पास गया मांगने पेपर और ink. On the public writing table, जो वहाँ पे लोगों का टेबल होता है जिस पे बैठ के लिखते हैं कुछ, तो on the public writing table पर ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना शुरू किया। With much wrinkling of his brows. अब जैसे किसी कोई बंदा है, ये मान लो इसके माथे पे देखा होगा कोई गहरा सोचता है तो सिलवटें पड़ जाती है, बट पड़ जाते हैं, इसी को बोला गया है रिंकलिंग। जो बूढ़े लोग होते हैं उनका रिंकल्ड फेस होता है, मतलब ऐसे सिलवटे सी पड़ी होती है चेहरे पर, रिंकल्ड फेस। तो उसके जो उसने लिखना शुरू करा with much wrinkling of his brows, ये उसके मतलब बहुत सारे रिंकल्स थे। और ये कोज्ड, ये किसकी वजह से आए थे? कोज्ड मतलब किसी चीज़ के कारण थे। बाय द एफर्ट, प्रयास के कारण, एफर्ट लग रहा था उसका, जोर लग रहा था। कौन सा जोर लग रहा था, किस चीज़ में? ही हैड टू मेक, मतलब जोर जो उसे लगाना पड़ा। अब यहाँ पे देखिए, he had to, he had to make effort, उसे एफर्ट लगाना पड़ा। यहाँ एफर्ट की जगह मैं लिख देता हूँ that, that he had to make, या फिर विच, ये दोनों रिलेटिव प्रोनाउन है, शॉर्ट करने के लिए इनको नहीं लगाया गया। तो he had to make effort, उसे प्रयास लगाना पड़ा। जो क्या करने के लिए? टू एक्सप्रेस करने के लिए, व्यक्त करने के लिए, शो करने के लिए, हिज आइडियाज़, अपने आइडियाज़ को, अपने विचारों को। तो थोड़ा सा उसको दिमाग लगाना पड़ा, इसलिए थोड़ा सा सिलवटें पड़ गई थी जब लिखना शुरू किया। आगे क्या हुआ? व्हेन ही फिनिश्ड, जब उसने लिखना फिनिश किया, he went to the window, window के पास गया, to buy a stamp, stamp खरीदने के लिए, विच जो, तो विच ये स्टैम्प के लिए है रिलेटिव प्रोनाउन, तो जिसे ही लिक्ड, उसने चाटा, लिक मतलब चाटना, तो उसने चाटा, एंड देन और फिर अफिक्स्ड, उसको चिपका दिया, अफिक्स मतलब लगा देना, तो अफिक्स्ड टू, ये देख रहे हैं आप इमेज में, तो अफिक्स कर दिया द एनवेलप, एनवेलप पर। ये देखिए इसके हाथ में क्या है, एनवेलप, इस पे लगा दिया स्टैम्प, मतलब ऊपर अंदर ही लगाया होगा लेटर पर, तो वो लगा दिया। With a blow of his fist, fist मतलब होती है मुट्ठी, और ब्लो मतलब जैसे मान लो ये पत्थर है, ये किसी का हाथ है, अंगूठा है, ये उसके फिंगर्स हैं, तो उसने मुक्का करके इस पे मारा, ब्लो कर दिया, ठीक है, इसको बोलते हैं ब्लो द फिस्ट, मुट्ठी को किसी चीज़ पे पटक देना। तो उसने एनवेलप पर वो स्टैम्प किया गया था, फिक्स कर दिया, थूक लगा के किया होगा, उस पर अपना हाथ से मुट्ठी बंद करके मार दिया। तो फिस्ट यहाँ पे वर्ड याद कर सकते हैं, फिस्ट इज मुट्ठी और ब्लो मतलब मारना, और ब्लो द पंच मतलब पंच मारना। और फीस्ट जो है इसकी तरह एक वर्ड आता है F E A S T, feast, इसका मतलब होता है दावत।
भोज बोल देते हैं, दावत बोलते हैं, ढाबों के बाहर लिखा होता है फीस्ट। आगे है द मोमेंट, जैसे ही द लेटर फेल, जैसे वो लेटर गिरा into the mail box, mail box में, तो जैसे ये हुआ the post master went to open it, अब जो पोस्ट मास्टर था वो गया उसको खोलने के लिए। It said, उस पत्र में लिखा था, क्या लिखा था, अब ये डबल इन्वर्टेड कॉमाज है, ये पढ़ के आपको मज़ा भी आएगा। क्या लिखा था, गॉड, भगवान, ऑफ द मनी, पैसे में से, ठीक है, पैसे में से, ऑफ द मनी, कौन सा पैसा, दैट जो आई आस्क्ड फॉर, जो मैंने मांगा था। कह रहे हैं पैसे में से जो मैंने मांगा था। अब दैट रिलेटिव प्रोनाउन है, मनी के लिए यूज़ किया गया है, तो उसमें से ओनली सेवेंटी पैसोज, केवल सत्तर पैसोज ही रीच्ड मी, वो मेरे पास पहुंचा, सौ में से इतना ही मेरे पास पहुंचा। Send me the rest, rest मतलब बाकी बचा, तो मुझे बाकी बचा भेजो। सेंड यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, बाकी अदर वर्ड ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, तो बाकी बचा मुझे भेजो, भेजो। सिंस क्योंकि, I need it, मुझे इसकी ज़रूरत है, वेरी मच बहुत ज़्यादा। बट लेकिन, डोंट सेंड इट, इसे मत भेजना, टू मी मुझे, थ्रू द मेल, मेल के ज़रिए। तो उसको लग रहा है कि पहले भगवान ने उसको पत्र भेजा था, लेकिन सौ की जगह सत्तर ही थे उसमें, तब उसको शक हो रहा है कि ज़रूर इन्होंने चोरी किया होगा कर्मचारियों ने, और सत्तर मुझे भेज दिए, तीस अपने पास रख लिए। तो इसलिए वो कह रहा है but don't send it to me, मुझे मत भेजना ये, थ्रू द मेल, मेल के ज़रिए, बिकॉज क्योंकि द पोस्ट ऑफिस जो है एम्प्लॉयज़, पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी एम्प्लॉयज़ हैं, आर वो हैं अ बंच ऑफ क्रूक्स, मतलब वो धोखेबाजों का ग्रुप है। बंच ऑफ क्रुक्स मतलब धोखेबाज, तो वो धोखेबाज हैं। तो लेंचो, ये किसने लिखा, लेंचो ने। तो इसी के साथ ये स्टोरी हुई हमारी कंप्लीट। तो उम्मीद है पूरी समझ में आई, एक एक चीज़ एक्सप्लेन करी, सारे रूल समझाए। अब आप चाहें तो मेरा इंग्लिश का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। आप भी इस लायक हो सकते हैं कि आप इंग्लिश में हर चीज़ पढ़ सकें। इंग्लिश इंप्रूव कर लेंगे तो आपका साइंस, आपका एसएसटी, ज्योग्राफी, देन आपका इकोनॉमिक्स, देन इंग्लिश या कोई भी सब्जेक्ट जो इंग्लिश में हो वो आराम से आप आ, समझ पाएंगे। एग्जाम में आपको याद नहीं करना पड़ेगा, आप अपनी तरफ से बनाकर लिख पाएंगे। सो इंग्लिश का आना ज़रूरी है, ठीक है। मेरी इतनी सी बात पकड़ लेना, इंग्लिश के रूल ज़रूर सीखें। तो अब आप become english champion ऐप में मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। वन ईयर का कोर्स है, प्राइस अभी सेवन नाइन्टी नाइन है, फ्यूचर में डेफिनेटली बढ़ने वाले हैं, तो आप डेफिनेटली इसको ज्वाइन कर लें। तो ये था हमारा आज का लेसन। और ये दो क्वेश्चन रह गए, ये भी पढ़ देता हूँ। वॉज लेंचो सरप्राइज्ड, क्या लेंचो आश्चर्यचकित था? टू फाइंड, पाकर, a letter, एक पत्र को, फॉर हिम, उसके लिए, विद मनी इन इट, जिसमें उसके लिए पैसा था। क्या वो सरप्राइज था? नहीं था। सेकंड, हु, मेड हिम क्राई, उस मेड हिम एंग्री, तो उसको किस चीज़ ने गुस्सा दिलाया? किसने गुस्सा दिलाया? सौ की जगह उसमें सत्तर ही पैसोज हैं, तो इस बात ने उसको गुस्सा दिलाया और बोला कि बंच ऑफ क्रुक्स, क्रुक मतलब धोखेबाज। एक मूवी भी आई थी क्रुक, इमरान हाशमी की मूवी थी, उसमें वो धोखेबाज होता था, तो वहीं से ये वर्ड आप याद रख सकते हैं। So thank you so much, अभी दीजिए इजाज़त, काफ़ी बड़ी वीडियो होगी। अब मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।